Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं how to find molecular formula for alkane, alkene and alkyne compound. So alkane क्या होता है? Alkane carbon carbon containing single bond. What is alkene? Carbon carbon containing double bond. And alkyne is carbon carbon containing triple bond. Alkane का general formula क्या होता है? C N H two N plus two. Alkene general formula is C N H two N and alkyne general formula is C N H two N minus two. तो यहाँ पर molecular formula निकालने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको जो याद रखनी है वो है general formula. Alkane का general formula क्या होता है? C N H two N plus two. Alkene general formula is C N H two N and alkyne general formula is C N H two N minus two. Alright, then next, अभी यहाँ पर देखिए alkane के जो कंपाउंड होते हैं जैसे methane, ethane, propane, butane, pentane, ठीक है। तो अगर कोई भी कंपाउंड दिया जाता है आपको, फॉर एग्जांपल यहाँ पर दे दिया गया है पेंटेन, ठीक है, ये एक alkane का कंपाउंड है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एन है, ठीक है, जब सफिक्स में एन लगा हो, ठीक है, तो वो alkane के कंपाउंड है। अगर यहाँ पर रहता इन, ई एन ई, तो वो alkene का कंपाउंड होता। अगर आइन होता, that is Y N E, yne होता, तो वो alkyne का कंपाउंड होता। तो ये एक alkane का कंपाउंड है, तो इसमें हम कौन सा general formula लगाएंगे? Alkane वाला, ये वाला C N H two N plus two. N क्या है? नंबर ऑफ कार्बन एटम। तो इस पेंटेन में यहाँ पर देखिए पेंट, ये जो वर्ड रूट है पेंट, पेंट मतलब कितने कार्बन? फाइव कार्बन, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको लिखवा के दे देती हूँ इधर साइड में, number of carbon word root. अगर नंबर ऑफ कार्बन वन है तो वन के लिए वर्ड रूट होता है मेथ, टू कार्बन के लिए वर्ड रूट होता है eth, three prop, four but, five pent, six hex, seven hept, eight oct, nine non and ten dec. Alright, तो यहाँ पर देखिए वर्ड रूट क्या है यहाँ पर? पेंट, यहाँ पर है पेंट। पेंट मतलब कितने नंबर ऑफ कार्बन? फाइव। तो यहाँ पर एन की जगह पर हम क्या लिखेंगे? फाइव लगाएंगे, ठीक है। So C five H two five plus two. तो कितना जाएगा यहाँ पर? C five H five two ज़ा ten, ten plus two twelve. So pentane का molecular formula क्या है? सी फाइव एच ट्वेल्व। इसी तरीके से अगर दे दिया गया है hexane, what is the molecular formula for hexane? So यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वर्ड रूट क्या है? हेक्स। हेक्स मतलब कितने कार्बन होते हैं? यहाँ पर देखिए हेक्स मतलब सिक्स कार्बन, मतलब एन की जगह पर यहाँ पर हम क्या लगाएँगे? सिक्स लगा देंगे। So C six H two into six plus two, so C six H six two ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन। सो हेक्सेन का molecular formula क्या होता है? सी सिक्स एच फोर्टीन। तो इस तरीके से कोई भी alkane का कंपाउंड दिया जाता है तो आप आसानी तरीके से general formula को यूज़ करके उसका molecular formula निकाल सकते हो। अब आ जाते हैं alkene पर, ठीक है। alkene क्या होता है? Carbon carbon containing double bond, और इसका general formula क्या होता है? C N H two N. तो यहाँ पर हम ले लेते हैं जो पहला alkene होता है दैट इज इथीन। ऑलराइट, यहाँ पर देखिए ईन आ गया। अगर यहाँ पर एन होता तो वो alkane का कंपाउंड होता, यहाँ पर ईन आ गया, ईन मतलब ये alkene का कंपाउंड है। ऑलराइट, सो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वर्ड रूट क्या है? इथ। इथ मतलब नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं? टू। सो यहाँ पर एन की जगह पर हम क्या लिखेंगे? Two. So C two H two into two, C two H four. So ethene का molecular formula क्या होता है? सी टू एच फोर। ऐसे एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, that is pentene. So pent मतलब कितने नंबर ऑफ कार्बन होते हैं? फाइव। सो एन की जगह पर हम फाइव पुट करेंगे, C five H two into five, so C five H ten. This is the molecular formula for pentene. Alright, next is alkyne. Alkyne is what? Carbon carbon containing triple bond. और यहाँ पर alkyne का general formula क्या होता है? C N H two N minus two. यहाँ पर हम पहला ले लेते हैं alkyne, that is ethyne, E T H Y N E, ethyne. Alright, eth मतलब नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं? टू। तो एन की जगह पर हम टू पुट कर देंगे, C two H two into two minus two. So C two H two two ज़ा फोर, फोर माइनस टू टू। सो इथाइन का molecular formula क्या होता है? C two H two. Then next यहाँ पर हम ले लेते हैं हेप्टाइन।
ठीक है, हेप्ट, हेप्ट मतलब कितने कार्बन आ जाएंगे, सेवन कार्बन होते हैं, तो एन की जगह पर सेवन पुट कर देते हैं, C seven H two into seven minus two, so C seven H seven two ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन माइनस टू ट्वेल्व। सो हेप्टाइन का molecular formula क्या होता है, C seven H twelve. So इस तरीके से आप alkane alkene alkyne का molecular formula निकाल सकते हो। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या याद रखना है, general formula याद रखना है, और इसके साथ ही साथ आपको ये पार्ट भी याद रखना है, ठीक है, कि वर्ड रूट में कितने नंबर ऑफ कार्बन होते हैं। सो, आज के वीडियो में हमने सीखा कि molecular formula कैसे निकाला जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि ये जो हमने molecular formula निकाला है, ठीक है, इस molecular formula से structural formula कैसे ड्रॉ किया जाता है।